आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं एंड शेयर कर सकते हैं। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम केमिस्ट्री का topic atoms And Molecules cover करने वाले हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे laws of chemical combination, Dalton's atomic theory, what is atom, what is atomic mass, ये सब हम अपने यहाँ पे टॉपिक कवर करेंगे। So without doing any further do, let's get started with our lecture atoms And Molecules. So सबसे पहले देखो, अगर हम Atoms और मॉलिक्यूल्स की बात करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास कुछ साइंटिस्ट आ जाते हैं जिनका, जिन्होंने अपने अलग-अलग स्टेटमेंट्स दिए थे, तो उनके बारे में हम देख लेते हैं। तो मह-, सबसे पहले हमारे पास महर्षि कन्नड़ जी आए। उन्होंने बोला कि, अ, मैटर को उन्होंने एक टर्म दिया जिसको हम क्या बोलते हैं, पदार्थ। उन्होंने मैटर को क्या बोला, पदार्थ बोला। और उन्होंने बोला जब हम इस मैटर को, इस पदार्थ को हम डिवाइड करते हैं स्मॉलर और स्मॉलर पार्टिकल्स में, तो एक स्टेज आ जाती है जब हम इस पार्टिकल को फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते हैं। तो वो पार्टिकल जो फर्दर डिवाइड नहीं हो सकता है, उस पार्टिकल को इन्होंने क्या बोला, परमाणु बोला। क्या बोला इन्होंने, परमाणु। टर्म का नाम क्या दिया, उस पार्टिकल का नाम क्या दिया, परमाणु दिया। सो, उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया कि वी, अ, जब हम किसी मैटर को डिवाइड करते हैं स्मॉलर और स्मॉलर पार्टिकल्स में, तो stage will reach beyond which the particle can not divide further and the that particle is known as परमाणु। ओके, फिर हमारे पास आते हैं पखुडा कट्यामा जी, ठीक है। उन्होंने क्या बोला कि जो पार्टिकल्स है जनरली कंबाइंड स्टेट में रहते हैं और ये कंबाइंड करके वेरियस फॉर्म ऑफ मैटर बनाते हैं। ये किन्होंने बोला, ये पकुड़ा कट्यामा जी ने बोला कि पार्टिकल्स क्या करते हैं, कंबाइंड फॉर्म में रहते हैं और कंबाइंड होकर डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ मैटर बनाते हैं। नेक्स्ट फिर हमारे पास फिलोसफर आए थे, ग्रीक फिलोसफर थे डेमोक्रिटस एंड ल्यूसिपस। इन्होंने क्या बोला कि जो ये इनडिविजिबल पार्टिकल है जिसको हम फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते हैं, उनको उन्होंने क्या बोला, उनको उन्होंने नाम दे दिया, उन पार्टिकल्स को एटम नाम दे दिया। ओके, सो उसके बाद हमारे पास जो साइंटिस्ट आए वो थे एंटोइन लेवोइजर। उन्होंने केमिकल साइंस का, अ, साइंस का फाउंडेशन लेड किया by giving the laws of chemical combination. इन्होंने लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन दिए और केमिकल साइंस का फाउंडेशन ले किया। So what were those laws of chemical combination? Law of conservation of mass, law of constant proportion, law of multiple proportion. These are the laws which are used while re-, doing reactions, ठीक है, जो रिएक्शंस में यूज होते हैं ये लॉज, ठीक है। और भी काफ़ी लॉज है जैसे कि एवोगैड्रो लॉ, गे लुसैक लॉ, ये हम अपने आगे आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे इनके बारे में भी। ओके, सो अभी हम इन तीन लॉज को थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं कि ये लॉ दिए किसने और ये लॉ स्टेट क्या करते हैं।
सो, सबसे पहले है law of conservation of mass. It was given by Lavoisier. ये किसने दिया था? लेवोइजर ने दिया था। ये इस लॉ क्या बोलता है कि matter can neither be created nor be destroyed. Matter can neither be created nor be destroyed in a chemical reaction. ना तो हम मैटर को बना सकते हैं, ना ही हम मैटर को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं केमिकल रिएक्शन में। ओके, और ये दिया किसने था? लेवोइजर ने दिया था। And this law is known as law of conservation of mass. Example से समझ लेते हैं। Suppose we have reactant A जो रिएक्ट कर रहा है रिएक्टेंट बी के साथ और प्रोडक्ट बन रहा है ए बी। सो जो मास रिएक्टेंट ए का है plus mass of reactant B, तो जो प्रोडक्ट का मास, जो प्रोडक्ट ए बी है उसका मास भी किसके इक्वल होगा? Mass of reactant A and plus mass of reactant B, इसके इक्वल होगा mass of product A B. This law states that conservation of mass, कि mass can't neither be created, mass can neither be created nor be destroyed in a chemical reaction. Okay, next law is law of constant proportion. ये जोसेफ फ्रॉस्ट ने स्टेट किया था, ठीक है। ये क्या कहता है, ये लॉ क्या कहता है कि chemical substance, in a chemical substance, कोई केमिकल सब्सटेंस जो बनता है वो एलिमेंट्स से बनता है। तो जो एलिमेंट से वो केमिकल सब्सटेंस बना है वो उस केमिकल सब्सटेंस में एलिमेंट्स जो होंगे वो डेफिनेट प्रोपोर्शन ऑफ मास में प्रेजेंट होंगे, ठीक है। जो एलिमेंट्स प्रेजेंट होंगे किसी केमिकल सब्सटेंस में वो डेफिनेट प्रोपोर्शन में होंगे। फॉर एग्जांपल अगर हम वाटर की बात करें, वाटर का केमिकल फॉर्मूला होता है H two O. So H two यहाँ पे देखो हाइड्रोजन के टू मॉलिक्यूल्स है एंड ऑक्सीजन का वन मॉलिक्यूल है। अगर हम मास की बात करें, ऑक्सीजन का मास होता है सिक्सटीन एंड हाइड्रोजन का मास होता है वन, तो मॉलिक्यूल हाइड्रोजन के दो है तो मास क्या हो जाएगा टू। सो जो हाइड्रोजन है उसका मास कितना है टू, ऑक्सीजन का है सिक्सटीन। तो अगर हम रेशियो देखें mass of hydrogen to oxygen वो कितना आएगा वन इज टू एट। तो हम वाटर का मॉलिक्यूल कहीं से भी ले लें, आप अपने रिवर से ले लो, पॉन्ड से ले लो, कहीं किसी वाटर टैंक से ले लो, कहीं से भी वाटर का मॉलिक्यूल लोगे वहाँ पे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो मास रेशियो होगा वो वन इज टू एट होगा। ऐसे नहीं होगा कि मास रेशियो हाइड्रोजन ऑक्सीजन के पॉन्ड वाटर का अलग होगा, फिल्टर के वाटर का अलग होगा, रिवर के वाटर का मास रेशियो, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का मास रेशियो अलग होगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। कोई केमिकल सब्सटेंस बनाने के लिए जो एलिमेंट्स उसमें प्रेजेंट हैं वो डेफिनेट प्रोपोर्शन में रहेंगे। जैसे कि वाटर कहीं का भी ले लो, वहाँ पे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का मास रेशियो हमेशा वन इज टू एट ही रहेगा। Another example is ammonia. Ammonia दो एलिमेंट से बना हुआ है, nitrogen and the hydrogen. Okay, nitrogen का वन मॉलिक्यूल है, नाइट हाइड्रोजन के कितने मॉलिक्यूल्स है, थ्री मॉलिक्यूल्स है। नाइट्रोजन का एटॉमिक मास होता है फोर्टीन और हाइड्रोजन का एटॉमिक मास वन होता है, लेकिन यहाँ पे थ्री मॉलिक्यूल्स है हाइड्रोजन के, तो total atomic mass of hydrogen in N H three is three. तो अगर हम मास रेशियो देखें नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का, it will come out to be fourteen is to three. तो fourteen is to three mass ratio होगा नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का अमोनिया में। तो आप अमोनिया कहीं से भी ले रहे हो, कोई भी सोर्स है आपका अमोनिया का, वहाँ पे हाइड्रोजन और नाइट्रोजन का जो मास रेशियो है वो फोर्टीन इज टू थ्री ही रहेगा, चाहे वो आप अमोनिया कहीं से भी ले रहे हो। तो कोई भी केमिकल सब्सटेंस बनाने के लिए जो एलिमेंट्स उसमें लगे हुए हैं वो हमेशा क्या होंगे, डेफिनेट प्रोपोर्शन में होंगे, चाहे वो केमिकल सब्सटेंस का सोर्स कुछ भी है। Okay, next question is, next sorry next law is law of multiple proportion. Law of multiple proportion was given by Dalton. किसने दिया था? ये डाल्टन ने दिया था। तो इन्होंने क्या बोला, अगर दो एलिमेंट्स कंबाइन कर रहे हैं तो वो दो एलिमेंट ज़रूरी नहीं सिर्फ एक ही कंपाउंड बनाएंगे, वो दोनों मिलकर एक से ज़्यादा कंपाउंड बना सकते हैं। ये बोला था किसने? डाल्टन ने बोला in his law, law of multiple proportion. ठीक है, और जो एलिमेंट्स है वो कंबाइन करेंगे स्मॉल होल नंबर की रेशो में। Okay, for example we have two element A and element B. So जो एलिमेंट ए एंड बी है it can combine in the ratio one is to two. ठीक है, देखो A B two is a compound made by the same elements A and B. ठीक है, A B is another compound made up of element A and B, A B three is another compound made up of element A and B. So A and B देखो कंबाइन कर रहे हैं डिफरेंट रेशो में to form the different compound. तो ये क्या स्टेट करता है? ये स्टेट करता है लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन, जिसका क्या कहना है, जो स्टेट करता है कि दो एलिमेंट कंबाइन कर सकते हैं डिफरेंट रेशो में to form the number of compounds. Okay, और ये लॉ दिया किसने था? ये लॉ डाल्टन ने दिया था। अनदर एग्जाम्पल हम इसका देख सकते हैं एन एच थ्री का एंड एन एच टू। देखो यहाँ पे भी नाइट्रोजन हाइड्रोजन है, यहाँ पे भी नाइट्रोजन हाइड्रोजन है। दोबारा मैं यहाँ पे लिख देती हूँ एन एच टू का एंड एन एच थ्री का। यहाँ पे भी देखो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन है, यहाँ पे भी नाइट्रोजन और हाइड्रोजन, लेकिन जो रेशो है यहाँ पे फोर्टीन इज टू टू है और यहाँ पे फोर्टीन इज टू थ्री है। देखो रेशो डिफरेंट है, ठीक है, स्मॉल होल नंबर की रेशो है, but they are combining in different ratios to form the different compound. तो ये लॉ क्या बताता है? Law of multiple proportion that was given by Dalton. अब डाल्टन ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपनी एटॉमिक थ्योरी भी दी थी, जो कि बेस्ड थी लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन पे, वो थ्योरी बेस्ड थी। जो डाल्टन थे वो इंग्लैंड के थे, ठीक है, तो ये हमें पता होना चाहिए, कई बार पूछ लेते हैं कि कौन से साइंटिस्ट कहाँ से बिलोंग करते थे, क्योंकि एनसीईआरटी में ये, अ, येलो बॉक्स जो होते हैं, ये डू you know वाले बॉक्स होते हैं, वहाँ पे ये मेंशनड होते हैं, वहाँ से क्वेश्चन बनने के बहुत ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं। सो डाल्टन कहाँ के थे? इंग्लैंड के थे, और उन्होंने एटॉमिक थ्योरी दी जिसको हम डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी बोलते हैं, और वो लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन पर बेस्ड थी। So according to Dalton atomic theory उन्होंने क्या बोला कि जो मैटर है All matter whether an element या कंपाउंड या फिर मिक्सचर, हम किसी की भी बात कर रहे हैं वो सब किसके बने हुए हैं, मैटर, एलिमेंट, कंपाउंड, ये सब किसके बने हुए हैं, Atoms के बने हुए हैं। किसके बने हुए हैं, Atoms के बने हुए हैं। और उन्होंने कुछ अपने थ्योरी में पोस्टुलेट्स दिए। क्या थे वो पोस्टुलेट्स, देख लेते हैं। उन्होंने क्या बोला, उन्होंने सबसे पहला पोस्टुलेट ये दिया कि जो मैटर है वो बहुत ही टाइनी पार्टिकल से बना हुआ है, जिसको उन्होंने क्या बोला, एटम बोला, और ये पार्टिसिपेट करते हैं केमिकल रिएक्शन में। ओके, तो फर्स्ट पोस्टुलेट कि सारे मैटर किसके बने हुए हैं, सारे पदार्थ किसके बने हुए हैं, Atoms के बने हुए हैं, और यही Atoms केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट, हिस्सा लेते हैं। सेकेंड पोस्टुलेट्स क्या बोला इन्होंने कि जो एटम है वो इनडिविजिबल है, उसको हम डिवाइड नहीं कर सकते, ठीक है, फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते, और एटम को कंजर्व्ड रहता है। क्या है वो, कंजर्व्ड है बाय मास, ना तो हम उसको क्रिएट कर सकते हैं ना हम उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं केमिकल रिएक्शन में, बट एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ट्रांसफॉर्म ज़रूर कर सकते हैं। ये उनका सेकंड पोस्टुलेट का। थर्ड पोस्टुलेट उन्होंने क्या बोला, थर्ड पोस्टुलेट में उन्होंने बोला कि जो गिवन Atoms है गिवन एलिमेंट के, वो सेम होते हैं मास में और उनकी प्रॉपर्टीज़ भी क्या होगी, सेम होगी of a given element. Suppose करो मैं आयरन की बात करती हूँ, तो आयरन के जितने भी Atoms होंगे सबका मास सेम होगा, सबकी प्रॉपर्टीज सेम होगी। कॉपर एलिमेंट की बात करते हो तो जो कॉपर के Atoms होंगे उनका सबका मास सेम होगा, सबकी प्रॉपर्टीज सेम होगी। ऐसा नहीं होगा कॉपर के जो Atoms हैं उनका अलग-अलग मास होगा, अलग-अलग प्रॉपर्टीज होगा, ऐसा नहीं होगा। एक एलिमेंट के सभी Atoms का मास और प्रॉपर्टी सेम रहता है, ठीक है। ये उनका फोर्थ पोस्टुलेट था। फिफ्थ पोस्टुलेट क्या था कि जो एटम है वो कंबाइन करते हैं रेशो में और small whole number, in the ratio of small whole number, ताकि वो कंपाउंड बना सके, ठीक है। तो fourth, fifth postulate was this. Six postulate में क्या बोला उन्होंने कि जो रिलेटिव नंबर और काइंड ऑफ Atoms है वो गिवन कंपाउंड में क्या होंगे, कांस्टेंट होते हैं। गिवन कंपाउंड में जो नंबर ऑफ Atoms है और या फिर काइंड्स ऑफ एटम है गिवन कंपाउंड में क्या होंगे, कांस्टेंट होंगे। ये उन्होंने अपने सिक्स पोस्टुलेट में बोला। So these were the postulate that were given by the Dalton in his Dalton atomic theory. ये हमें आने चाहिए। इसमें क्वेश्चन क्या बन जाएगा, आपसे ये पूछ लेंगे which of the following is not the postulate of Dalton atomic theory, या फिर इनमें से कौन है। आपको करेक्ट और इनकरेक्ट के लिए क्वेश्चन आ जाएगा, क्योंकि लास्ट ईयर 2021 में भी यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था। ये वाला पॉइंट आया था जिसको पूछा गया था इट इज़ राइट और रॉन्ग, ट्रू और फॉल्स में, करेक्ट और इनकरेक्ट में। Now another topic is what is an atom.
एटम क्या है? एटम क्या होता है? बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ मैटर होते हैं एटम, ठीक है। जितने भी हमारे मैटर है, कोई भी सब्सटेंस है, कोई भी कंपाउंड है, वो सब किससे बने हुए हैं? एटम से बना हुआ है, ठीक है। एटम बहुत ही स्मॉल साइज है, जो सबसे छोटी चीज़ आप इमेजिन कर सकते हो उससे भी छोटा होता है एटम। अगर आप थिन शीट ऑफ, बहुत ही ज़्यादा थिन शीट ऑफ पेपर भी ले रहे हो तो उसमें भी मिलियंस ऑफ Atoms प्रेजेंट होते हैं to make that thin sheet of paper. तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो एटम कितना छोटा होता होगा। जो एटम है, एटॉमिक रेडियस जो है, हम Atoms का जो एटॉमिक रेडियस है वो हम नैनोमीटर में मेजर करते हैं। किस में मेजर करते हैं? नैनोमीटर में मेजर करते हैं, ठीक है। One metre is equals to ten to power nine nanometre. तो ये कन्वर्जन आपको आना चाहिए, क्वेश्चन भी आ सकता है, कन्वर्जन भी आ सकता है, ठीक है। Relative sizes of certain atoms are given in this table which is very important, क्योंकि ये लास्ट ईयर क्वेश्चन में हाइड्रोजन का रेडियस पूछ लिया गया था। हाइड्रोजन का रेडियस पूछा था लास्ट ईयर के, अगर हम Previous Year क्वेश्चन की बात करें तो atom of hydrogen has ten to power minus ten radii, metre में दिया हुआ है, आप नैनोमीटर में कन्वर्ट कर लेना, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कन्वर्जन दिया हुआ है, तो आपको दोनों में आना चाहिए, metre as well as nanometre. Molecule of water का रेडियाई है ten to power minus nine, molecule of haemoglobin ten to power minus eight, grain of sand ten to power minus four, ant ten to power minus three, apple ten to power minus one. So these are the relative sizes of some atoms. अब देखो जो, अ, डाल्टन थे, सबसे पहले जो डिफरेंट एलिमेंट्स थे, ठीक है, अब इन एलिमेंट्स को हम पहचाने कैसे? तो डिफरेंट एलिमेंट्स को पहचानने के लिए डाल्टन ने कुछ सिंबल्स दिए, कुछ सिंबल्स दिए जिससे हम एलिमेंट्स को पहचान सके, जो कि हमारे मॉडर्न डे सिंबल से अलग है। तो जो सबसे पहले सिंबल्स दिए थे, who was the first to use the symbols for the element was Dalton. उन्होंने कुछ इस तरह के सिंबल्स दिए थे एलिमेंट्स के। हाइड्रोजन का circle with, uh, dot in the middle, and phosphorus का कुछ इस तरह का था, copper circle with, uh, C in the centre, uh, iron का था circle with I in the centre, silver circle with, uh, S in the centre, mercury circle with, uh, small beads on the periphery, oxygen blank circle, sulfur circle with plus, carbon with shaded circle, lead circle with L, platina circle with P. तो ये सब क्या थे? ये सब सिंबल्स जो थे वो डाल्टन ने दिए थे। Okay, these were the symbols, uh, proposed by the Dalton. तो आपको ये सिंबल कैसे थे ये आपको आने चाहिए, उन्होंने किस कौन कौन से टाइप के सिंबल्स, किस किस के एलिमेंट्स के सिंबल कैसे दिखते थे, ये आपको आना चाहिए। आपसे क्वेश्चन यहाँ से पूछ सकते हैं। ओके, तो उसके बाद हमारे पास डाल्टन के बाद बर्जीलियस आए। उन्होंने बोला कि जो एलिमेंट्स हैं उनके सिंबल जो है वो या तो एक लेटर से या फिर दो लेटर से बने होंगे, ठीक है। वन और two letters of the name of element, जो एलिमेंट का नेम है उसके वन या फिर दो लेटर से क्या होगा, सिंबल बना हुआ होगा। ये ऐसा बर्जीलियस ने बोला। उसके बाद जो पहले की अगर हम बात कर ले तो अर्लियर जो थे एलिमेंट्स के नेम, वो जहाँ से वो एलिमेंट डिराइव किए गए हैं, जहाँ पे वो एलिमेंट मिले हैं, वहाँ से एलिमेंट के नाम रख दिए जाते थे। फॉर एग्जांपल कॉपर, कॉपर मिला था सिप्रस रीजन में, तो क्या हुआ, सिप्रस से कॉपर का नाम रखा गया कॉपर। ओके, तो पहले earlier names were put on the basis कि वो कहाँ से मिले हैं, कौन से प्लेस से वो मिले हैं, उसके बेसिस पे उनका नाम रख दिया गया था। उसके बाद हमारे पास एक इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है आईयूपैक, ठीक है। ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, इसका फुल फॉर्म है international union of pure and applied chemistry, ठीक है। अब इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, ये वो ऑर्गेनाइजेशन है जो अप्रूव करती है names, symbol and units, names, symbols and units of the element को अप्रूव करती है। ये वो ऑर्गेनाइजेशन है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। अगर किसी एलिमेंट का नाम अप्रूव करना है, सिंबल अप्रूव करना है, तो कौन करेगा, आईयूपैक करेगा, जिसकी फुल फॉर्म क्या है, international union of pure and applied chemistry. Okay, तो अब जो सिंबल हमारे मॉडर्न डे में यूज़ किए जाते हैं वो कैसे होते हैं। जो सिंबल है वो always written as a capital letter, ठीक है। या तो क्या होगा, जो सिंबल होगा सिंगल लेटर का बना होगा या फिर दो लेटर्स का बना होगा। सिंगल लेटर का बना हुआ है, पहला लेटर विल बी कैपिटल। दो लेटर का बना हुआ है तो पहला letter will be capital upper case and जो दूसरा लेटर है वो स्मॉल होगा, lower case. For example hydrogen, hydrogen का सिंबल है एच, जिसको हम कैपिटल एच से लिखेंगे। अब जो एल्यूमिनियम है वो दो लेटर से बना हुआ है, उसका सिंबल दो लेटर से बना हुआ है ए एल। तो पहला letter will be the capital, ठीक है, जो फर्स्ट लेटर होगा उसको हम कैपिटल में लिखेंगे अपर केस में, और जो दूसरा लेटर होगा उसको हम लोअर केस में लिखेंगे। एल्यूमिनियम का ए एल ऐसे नहीं लिखेंगे, इस तरह से उसको सिंबल बनाएंगे। कॉपर का अगर हम देखें तो कॉपर का क्या होगा, C U, capital C and small U. Cobalt का अगर हम देखें capital C small O, cobalt, इस तरह से नहीं लिख सकते, कैपिटल सी कैपिटल ओ नहीं लिख सकते। This is the symbol of cobalt, इसको ऐसे नहीं लिख सकते कैपिटल सी कैपिटल। अगर ऐसे लिखोगे ये तो कार्बन मोनोऑक्साइड बन जाएगा, ये कार्बन मोनोऑक्साइड का केमिकल फॉर्मूला है। सो, आप इन एलिमेंट्स के सिंबल को ज़रूर याद करें कि किस तरह से एलिमेंट्स के सिंबल्स बनाए गए हैं और किस तरह हम उनको रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। कुछ एलिमेंट्स जो हैं, symbols of some elements are form from first letter of the name Letter appearing in the letter in the name. Examples are, जैसे क्लोरीन है, दो सिंबल से बना, देखो पहला लेटर क्या है, सी, और ऐसा ज़रूरी नहीं है जैसे हमने कोबाल्ट में लिया था कि सी ओ है तो पहला और दूसरा लेटर ही लेना है, ऐसा नहीं है, पहला तो लेना ही लेना है, लेकिन जो दूसरा लेटर है वो आप मिड में से भी ले सकते हो। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि लेटर, जो दूसरा लेटर होता है वो एलिमेंट के नेम पे कहीं पे भी आ रहा हो वहाँ से आप ले सकते हो। जैसे क्लोरीन है, क्लोरीन का सी कैपिटल और L small, zinc Z capital N small. Okay, so इस तरह से हम क्या करते हैं, एलिमेंट्स के सिंबल रिप्रेजेंट करते हैं। देखो कुछ और हमारे पास चीज़ें हैं इसमें एलिमेंट्स के लिए समझने के लिए। देखो जो नेम्स ऑफ एलिमेंट्स है, ठीक है, वो लेटिन, जर्मन और ग्रीक से भी लिए गए हैं। जो एलिमेंट्स के नेम हैं वो कहाँ से लिए गए हैं, German, Greek, Latin. For example जो आयरन है, आयरन का सिंबल हम एफ ई लिखते हैं, that is, uh, from its Latin name ferrum. जो आयरन का लेटिन नेम है फैरम, वहाँ से आयरन का सिंबल लिया गया है एफ ई। सोडियम का अगर हम लेटिन नेम की बात करें तो नाट्रियम है और वहाँ से उसका सिंबल लिया गया है एन ए। पोटेशियम का जो, अ, लेटिन नेम है वो है कैलियम और वहीं से इसका सिंबल लिया गया है के। सो ये आप ज़रूर यहाँ से रीड करना, ओके, और याद रखना कि कौन सा, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है लेटिन नेम वाले, क्योंकि बाकी तो सारे क्या है नेम से ही शुरू हो रहे हैं सिंबल, लेकिन जो लेटिन नेम वाले हैं जैसे कि आयरन हो गया, पोटेशियम, सोडियम, इनके सिंबल ज़रूर ध्यान रखें। So these are some of the element जिनका यूनिक केमिकल सिंबल और नेम है। आपसे ये भी पूछ लेंगे आयरन का लेटिन नेम क्या है, फारम है, पोटेशियम का लेटिन नेम क्या है, कैलियम है, सोडियम का पोटेशियम नेम क्या है, नेट्रियम है। ये क्वेश्चन भी पूछ लेंगे क्योंकि एफ ई का, अ, लेटिन नेम पूछा गया था 2021 में। Okay, so this was about the symbols. यहाँ पे एक सिंबल का चार्ट दिया हुआ है, सिंबल और सम इंपॉर्टेंट एलिमेंट यहाँ पे दिया हुआ है। सो सिंबल्स, अ, यहाँ पे आपको याद होना चाहिए, एल्यूमिनियम का आर्गन, बैरियम, ठीक है, पोटेशियम का के, सिलिकॉन का ऐसा ही। तो ये आपको जिसे आप रीड करते रहोगे तो आपको ये एलिमेंट्स के सिंबल याद होते रहेंगे। सो दिस इज इम्पॉर्टेंट, आप इसको ज़रूर पढ़ें, symbols of the element. Next topic is atomic mass. ठीक है, डाल्टन एटॉमिक थ्योरी ने प्रपोज किया, किसका आइडिया, एटॉमिक मास का आइडिया, अ, प्रपोज किया, जो एक्सप्लेन करता है law of constant proportion as well as. ठीक है, तो डाल्टन एटॉमिक थ्योरी ने क्या प्रपोज किया, एटॉमिक मास का भी कॉन्सेप्ट, अ, प्रपोज किया जो एक्सप्लेन करता है कांस्टेंट प्रोपोर्शन वाला लॉ। ठीक है, अब देखो जो मास ऑफ एटम होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, एटॉमिक मास कहते हैं। ठीक है, 1961 में आईयूपैक ने एटॉमिक मास को, जिसको हम यू से रिप्रेजेंट करते हैं, उसको एक्सेप्ट किया to express the atomic and the molecular mass of the elements and the compound. तो कौन से ईयर में किया, 1961 में आईयूपैक ने एक्सेप्ट कर लिया एटॉमिक मास, जिसको हम यू से रिप्रेजेंट करते हैं, to express the weight of atoms और the molecular mass of the कंपाउंड और एलिमेंट। ओके, अब देखो एटॉमिक मास होता क्या है, उसको कैसे डिफाइन करते हैं। तो एटॉमिक ए एम यू, ठीक है, atomic mass unit is defined as the quantity of mass, quantity of mass equal to one by twelfth of mass of carbon और 12। अगर आपसे डेफिनेशन देखो, ये डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, 2021 में ये डेफिनेशन पूछी गई थी, यहाँ से पूछ लिया था one by twelve of mass of which atom, hydrogen, oxygen, carbon, which atom. तो हमें आंसर करना था कार्बन 12 एटम का one by twelve of mass, one by twelve of mass of carbon 12 atom is defined as AMU, atomic mass unit, very important. ठीक है, तो हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं वे वन ए एम यू और U is equals to one by twelve into mass of carbon 12, one by twelve of mass of carbon 12 is the atomic mass unit. Okay, अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास one A M U, one atomic mass unit का वैल्यू आ जाता है one point six six into ten to power minus twenty seven K G. तो ये आपको याद होनी चाहिए ये वैल्यू भी। तो यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स दिए हुए हैं, हाइड्रोजन, कार्बन, नाइट्रोजन, साथ में इनका एटॉमिक मास भी आपको दिया हुआ है, ये आपको याद होने चाहिए। फर्स्ट 20 एलिमेंट्स के आपको atomic mass and atomic number दोनों ही याद होने चाहिए अब फर्स्ट 20 एलिमेंट्स के जो हैं, ठीक है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहाँ से न्यूमेरिकल्स भी आएंगे तो भी आपको ज़रूरत पड़ेगी, ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है। So some of the elements हैं यहाँ पे गिवन है और उनका एटॉमिक मास यहाँ पे गिवन है, तो वो आप ज़रूर याद करें। So this was all about today's lecture. I hope you liked my video. Do like, share and subscribe to my channel Learn with Alka. जो नोट्स हैं इस लेक्चर के वो आपको मेरे Telegram चैनल पे मिलेंगे। डिस्क्रिप्शन में मेरा Instagram as well as Telegram का चैनल का लिंक मेंशन है, वहाँ जाकर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो।